हेलो एवरिवन, वेलकम तो माई यूटूब चैनल सिवम चौधरी, मैं सिवम चौधरी आप लोग का हार्दिक स्वागत करता हूँ हम लोग देख रहे हैं, यूनिट से बें, लेक्चर नाइन, सिगनल सिस्टम, जिसमें हम लोग सिगनल फ्लोग्राप के कॉश्चन को सॉल्व करेंगे आपका कॉश्चन है, पहला पार्ट में आपको क्या करना है, जो आपको सेट आप इक्वेशन दिया हुआ है, वहां से सिगनल फ्लोग्राप को बनाना है और उसके बाद फिर हम लोग मैसर गेन फर्मूला का यूज करके सिगनल फ्लोग्राप को सॉल्व करेंगे तो आपको इक्वेशन दिया है, X2 is equal to A12X1 plus A32X3 plus A42X4 plus A52X5 X3 is equal to the A23X2, X4 is equal to the A34X3 plus A44X4, X5 is equal to the A35X3 plus A45X4 where X1 is the input variable and X5 is the output variable, X1 आपका input हो गया और X5 आपका output हो गया अब हम लोग equation की मदद से signal फ्लोग्राप को बनाएंगे तो पहले हम लोग देखते हैं nodes कितना है, तो node क्या हो जाएगा X1, X2, X3, X4, X5, आपका 5 node हो गया, तो सबसे पहले हम लोग node बनाएंगे तो X1, X2, X3, X4, X5, अब 1 और 2 के बीच में जो आपका transfer function होगा वो क्या हो जागा, A12, A23, क्योंकि यहां पर हम लोग A में ले रहे हैं, तो यहां पर A में लिखना होगा A23, A34, 3 और 4 के बीच में, 4 और 5 के बीच में, A45, आप देखिए, X2 is equal to क्या है, A12, X1 तो A12, X1, plus A32, 3 से 2 में, तो 3 से 2 में, A32, into X3, plus A42, 4 से 2 में, तो 4 से 2 में चला गया है, direction देखिए, 4 से 2 जा रहा है into X4, plus A52, into X5, तो A52, 5 से 2 में, तो 5 से 2 में आपका यह वला हो गया, 5 से 2 में, चला गया फिर आपका X3 is equal to है, A23, into X2, तो X3 आपका यह वला हो गया है, तो A23, into X2, फिर आपका X4 is equal to है, A34, 3 से 4, तो A34, into X3, plus A44, 4 से ही 4 में जा रहा है, self loop बनना है तो 4 से 4 में गया, into X4, X5 is equal to है, A35, 3 से 5 में, तो 3 से 5 में आपका X5 में चला गया, 3 से 5, तो A35, plus A45, 4 से 5 में, तो 4 से 5, तो A45, into X4, यह आपका X5 के लिए हो गया, तो हम लोग क्या किये, set of equation से, हम लोग signal photograph बना लिए, अब हमको क्या करना है, इसको solve करना है, तो हम लोग स दो forward path है, उसके अलावा भी कोई है, कोई है क्या, forward path में same direction में जाने का, तो एक यह जा रहा है, एक यह जा रहा है, रास्ता, जिससे जैसे कि आप कोई जगा पे destination पे जाते हैं, तो वहाँ जाने का बहुत सारा रास्ता हो सकता है, एक भी हो सकता है, एक से अधिक भी हो सकता है, तो कितना रास्ता है जाने का destination तक, तो एक रास्ता यह है, और एक रास्ता यह है, दो रास्ता है, तो there are two forward path, दो forward path है, एक है आपका x1 to x2, x2 to x3, x3 से x4, x4 से x5, यह बला, और एक है आपका, दूसरा है आपका x1 to x2, x2 से x3, x3 से x5, यह बला, यह बला path, दो path है, अ जिए यहाँ से निकल गया, अब हम लोग क्या करेंगे, इंडिविजीजूल लूप का गयर, इंडिवीजूल लूप देखेंगे, कितना है और उसका गयर निकलेंगे, तो देखेंगे, एक आपका यह लूप है, जिसको हम आपका लूप 1 है ये बला आपका लूप 2 हो गया फिर ये बला आपका लूप 3 हो गया और फिर आपका ये बला ये बला आपका यहां से स्टार्ट हुआ ऐसे करके ऐसे करके ये आपका लूप 4 हो गया और ये सेल्फ लूप जो है लूप 5 हो गया तो टोटल कितना ल तो यह बहुसित दोसे आपका लूप देखिए यह वाला लूप इसका गेन क्या हो जाए गाःथ। एटो थ Ethan एति॥ UP DO THE DO THE एटरी एन्टरी गहांट थी आbeltरी इन्टाहिकत फॉरट सी अवह लूप यह वह बहूप इसका गेन क्या होजाएगा A23, A34, A45 into A52 तो यह आपका L4 हो गया अब L5 देखिए तो loop 5 क्या हो जाएगा यह बला है आपका loop, self loop तो A44 इसका हो जाएगा L5 का gain अब हम लोग क्या करेंगे अब हम लोग gain of two non-touching loop non-touching loop का gain निकालेंगे तो देखिए non-touching loop का gain क्या हो जाएगा non-touching loop का ऐसा loop जो की touch नहीं कर रहा है तो ऐसा loop हम लोग देखेंगे अब देखिए non-touching loop आपका non-touching loop क्या है देखिए L1 और L5 ऐसा है कि यह non-touching loop है आपका कुछ इस तरह से है L1 आपका यहाँ पे है इस तरह से है यह आपका L1 है तो यह आपका L5 है तो क्या दोनों touch कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो यह loop और यह loop touch नहीं कर रहा है तो यह आपका non-touching loop है तो L1 into L5 क्या हो जाएगा A23 A32 into A44 L1 into L5 है निकल गया फिर आपका और भी non-touching loop है एक आपका L4 L5 है देखिए L4 और L5 यह भी non-touching loop है L4 आपका कुछ इस तरह से है यहाँ पे देखिए यह आपका L4 है इस तरह से यहाँ से ऐसे गया यहाँ से इस तरह से गया ऐसे गया फिर यहाँ पे आगया इस तरह से आपका इस तरह से आपका है और L5 आपका इस तरह से है तो L4 यह आपका L4 है यह आपका L5 है यह भी देतिंग लूप है तो L4 इंटु एल 5 सक रहते डMat a 44 to a 44 यह आपका हो गया l4 इंट्वल 5 आपका गया अब हम लोग देखेंगे सिंस अल्ड़ लूप स्थर इन्चव परवार्वार्ट पात्ट है यह बला x1, 2, x2, x2, x3, x3, x4, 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 x5, यह बला जो आपका forward path है, इसमें सभी loop टच कर रहा है, तो del 1 is equal to क्या हो जाएगा, 1 minus 0, क्योंकि non-touching loop एक भी नहीं है, तो 1 minus non-touching loop होता है, तो 1 minus 0 is equal to 1 हो जाएगा, अब हम लोग second forward path के लिए देखेंगे, del 2 निकालेंगे, तो del 2 देखेंगे, second forward path आपका यह बला है, यह बला forward path के लिए देखेंगे, आपका जो है, यह forward path में L5 नहीं touch कर रहा है, यह आपका L5 है, यह बला आपका है second forward path, इसमें आपका L5 नहीं touch कर रहा है, इस तरह का, इस तरह से गया है, इस तरह से आपका गया है forward path और यह आपक लूप है तो 1- नंटचिंग लूप तो 1-1-1-1-4-4 अब देखिए देल इसकाल टू क्या हता है 1- सम अफ दर नंटचिंग लूप तो नंटचिंग लूप कौन-कौन सा हो गया शरी 1- सम अफ दर अल इंडिविज्वाल लूप तो टनलूप कितना है 5 है L1 L2 L3 L4 L5 5 है of the gain product of two non-touching loops, two non-touching loops कि कुन-कुन है, एक आपका L1, L5 है, और एक आपका L4, L5 है, तो प्लास L1, L5, प्लास L4, L5, आप देखिए, थिरी ऐसा non-touching loop है, जो कि नहीं टच कर रहा है, थिरी non-touching loop, तो थिरी ऐसा कोई भी नहीं है, जो थिरी जो non-touching loop है, यही बस के बल दो ही है, एक आपका L1, L5, और एक आपका है L4, L5, तो यहां से मेरा डेल निकल गया, आप हमको X5 बटे X1 निकलना है, तो X5 बटे X1 क्या हो जागा, G1 डेल 1 प्लास G2 डेल 2 बटे डेल, आप आपका सब का value दिया हुआ है, आप वहां से put कर देजे, तो आपको G1 कितना न A12, A23, A35, इंटू, डेल 2 कितना है, 1-A44, तो 1-A44, बटे, डेल, डेल हम लोग, यहां से 1-Sum of the individual loop gain, तो यह आपका individual loop का gain है, प्लास, Sum of the two non-touching loops, तो डो non-touching loops का आपका यह है, L1, L5, आपका यह है, A23, A32, A45, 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 प्लास, यहां पर देखिए, यह आपका हो गया, प्लास, आपका क्या है, L1, L4 plus L5, L4 plus L5, यह दिया हुआ है, यह आपका, L4, यह आपका L1 plus L5 है, L1 into L5, और यह है, L4 into L5, और यह आपका, 1-Sum of the gain production, all individual loop gain तो ये आपका individual loop का gain है ये L1, L2, L3 L4 और L5 यहां से और ये आपका हो गया L1, L5 और ये हो गया L4, L5 इसको आप solve कीजिए तो finally आपको X5 बटे X1 का आपको value निकल गया तो यहां से हम लोग क्या देखे signal flow graph आपको solve किये तो signal flow graph आपको solve करने के लिए आपको 2-3 point को ध्यान में एकना पलेगा पहला तो कितना forward path है सबसे पहले forward path को देखेंगे forward path अगर हम लोग देख लिए तो उसके बाद हम लोग उसका gain निकालेंगे उसके बाद हम लोग देखेंगे individual loop कितना है तो non-touching loop देखेंगे ऐसा 2-non-touching loop 3-non-touching loop तो normally आपको 2-non-touching loop ही रहता है तो 2 या 3 भी रह सकता है तो 2-non-touching loop है तो उसका देखेंगे कोन-कोन-non-touching loop है उसका gain निकाल लेंगे और फिर हम लोग क्या करेंगे Mason gain formula पे हम लोग उसको put कर देंगे Mason gain formula पे हम लोग put कर देंगे t is equal to क्या होता है summation of del summation of gk into del k बटे del क्योंकि summation of gk del के है तो g1 del 1 हो जागा g2 del 2 हो जागा क्योंकि 2 forward path है अगर आपका forward path तीन रहेगा तो क्या जागा g1 del 1 plus g2 del 2 plus g3 del 3 बटे del तो forward path पे decide होगा जो कितना g1 g2 g3 कितना होगा तो इस तरह से आप question को solve कीजिए जितना practice कीजिएगा उतना आपका confidence level built होगा तो जो normal process है आपको signal photograph को solve करने का यही process है अब इस पे आप question को solve कीजिए thank you